हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी केश और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स कॉप और आज इस फुडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ दा हंडूरिड क्रिकेट के मुकाबले की जो की खिला जाएगा ट्रेंट रॉकेट्स वर्सिस बर्मिंगम फिनिक्स के बीच में नॉटिंगम के ट्रेंट ब्रिच क्रिकेट स्टेडियम के अंदर 31 जुलाई को रात के 11 वजे से अगर मैं आपसे बात करता हूँ नॉटिंगम के पिच रिपोर्ट के बारे में तो भाई साब ये मैदान एकदम कमाल काय बल्ले बाजी करने के लिए बाउंडरीज बहुत जादा छोटी है इस मैदान के अंदर तो इस मुकाबले में काफी अच्छा खासा स्कूर बन सकता ह सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूँ ट्रेंट रॉकेट्स के बारे में जिनोंने अपने दो में से दो मुकाबले जीते हैं और ये टीम मुझे बहुत ही शांदार लगती है बल्ले बाजी के अंदर टॉम मैंटा ने एक बहुत ही शांदार फॉर्मेट के लिए बहुत ही इस टीम के अंदर है नंबर टीम पर बैटिंग करते हैं और जिस दिन हेल्स फॉर्म में आएंगे ना बाकी टीमों के लिए असान होने ने वाला उसके लावा सेम हैन भी इस टीम के अंदर है तो ट्रेंट रॉकेट्स की जो बल्ले बाजी हो अलग लेवल पर जा चुकी है उसके लावा राशित खान है बाई साब इस टीम के अंदर अल राउंडर मानता हूं मैं उनको पिछले मुकाबले में दो विकेट्स में निकाले दो लंबी लंबे चके भी मारे एक बहुत ही इंपोर्टन प्लेयर है इस टीम के और सेम बात लाग होती है इमाद वसीम के लि जॉर्डन थॉम्सन ने भी पिछले मुकाबले के अंदर बहुती कमाल की गिनबाजी करी थी इन दोनों के लावा भी काफी सारे ओप्शन्स हैं तो ट्रेंड जो रॉकेट से उनकी बैटिंग भी अच्छी है और राउंडर्स भी अच्छे हैं ये लोग इस मुकाबले के अ काफी जारा स्ट्रॉंग हो जाएगी बेंड डकेट इस मुकाबले के अंदर वापसी कर सकते हैं ओपन करेंगे वो इस टीम के लिए और भाई बेंड डकेट टेस्ट में ता तेज खेलते हैं वो इधर कैसा खेलेंगे इसके बारे में आप सो सकते हो और जेमी स्मिथ भी आ बैंड बलबास में बैनी हावल बल्ले बाजी कर सकते हैं मुईनली इस टीम के अंदर है लियमिलिउउंच्टन टीम के अंदर है तो अचानक से इन दो प्लेयर्स के आने के बाद आघन स्ट्रोंग लगने लग गई है आगर में बात करता हूँ गेंड बारे में तो शौन अ बटने चार विकेट्स निकाले पिछले मुकाबले में अस्ट्रेलिया से आते हैं बहुत ही experience प्लेयर जरूर से इस मुकाबले के अंदर भी विकेट्स निकालना चाहेंगे और Tim Saudi का spell भी काफी शांदार था पिछले मुकाबले के अंदर Saudi का हम लोग हलके में ले नहीं सकते उसके लावा इस टीम के अंदर अब्वेसी बात है Adam Mill का option है Mohin Ali गिनबाजी कर सकते हैं Livingston गिनबाजी कर सकते हैं Howell भी गिनबाजी कर सकते हैं तो ये टीम मुझे काफी शांदा लग रही है proper balances टीम के अंदर भी आप मुझे comment करके बताओ कि इस मुकाबल में कौँसी टीम वो जीत मिलेगी और इस मुकाबले की fantasy टीम आने वाली एक भी screen के उपपर तो ये मुकाबला मुझे काफी बराबरी का होने की उमीद है पर मैं इस मुकाबले के अंदर home advantage दूँगा ट्रेंड रॉकेट्स को उनके पास एक काफी बैलेंस टीम है और वो इस मुकाबले को जीत सकते हैं उमीद करतों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी लगी तो लाइक कीजिएगा सबस्क्राइक पीजिए चनल को इस तरह वीडियो देहने के लिए मुलाकात होगी अपसकले वीडियो के अंदर और याद रखिएगा स्पोर्ट्स नहीं तो कुछ नहीं